हेलो बच्चों, कैसे हैं सारे के सारे? I am believing कि सब एकदम बढ़िया होंगे, सबकी रिवीजन अच्छी चल रही है, सबको अपने आप से अच्छे से उम्मीद है, है ना? अच्छी पढ़ाई होनी चाहिए। बहुत पास आ चुका है हमारा neet. हमारा microbes in human welfare वाला चैप्टर हमारा रह गया था, तो ये वाला चैप्टर भी हम वन शॉट में करेंगे। बड़ा चैप्टर है ही नहीं, छोटा सा प्यारा सा चैप्टर है, ठीक है। इस चैप्टर में से भी एक क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, लेकिन कभी-कभी दो या तीन क्वेश्चन, इमेजिन एक छोटा सा चैप्टर लेकिन दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन आ सकते हैं। You have the chance to score 12 marks, minimum 4 maximum 12 बड़े आराम से आ सकते हैं। तो इस चैप्टर को बहुत प्यार से पढ़ना है, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपना chapter microbes in human welfare, ठीक है बच्चा लोग, ऑल पार्टी रेडी? चलो, तो microbes में सबसे पहली चीज कर्ड फॉर्मेशन, दही जमाने के लिए। तो यहां पे लैक्टोबैसिलस काम करता है। कॉमनली इनको हम बोलते हैं लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। बहुत सारी स्पीशीज हैं, the most common found species is Lactobacillus acidophilus. दो फायदे हैं दही के। पहला फायदा, it has high vitamin B twelve. Vitamin B के कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, बहुत सारे बी के मेंबर्स हैं, तो जो विटामिन बी ट्वेल्व है वो दही में ज्यादा होता है, दूध में कम। दूसरा, इट बूस्ट्स इम्यूनिटी। इम्यूनिटी क्या होती है? कोई भी फॉरेन पैथोजन आपके अंदर आ रहा है, वो आपको मार सकता है, जान ले सकता है आपकी, है ना, तो उसको हमारी बॉडी अटैक कर देती है, वो है हमारी इम्यूनिटी। तो ये जो लैक्टोबैसिलस हम खाते हैं, दही खा रहे हैं, तो जिंदा लैक्टोबैसिलस जा रहा है हमारे अंदर, मरा हुआ नहीं है वो, जिंदा लैक्टोबैसिलस जा रहा है। तो अगर उसको लगता है कि कोई हार्मफुल पैथोजन है हमारे अंदर, वो उसको हमारे लिए मार देता है। तो आ गया ना मैं, हमारे लिए कोई बात नहीं। तो विटामिन बी ट्वेल्व का कंटेंट बढ़ा रहा है और हमारे लिए पैथोजन को किल कर देता है, तो इम्यूनिटी बढ़ाता है। प्रोबायोटिक्स बोलते हैं इन्हें, ऐसे microbes जो हमारे लिए बेनिफिशियल हैं। तो तुम सब ने टीवी पे कभी ना कभी ये चीज देखी होगी, याकुल्ट, जो आप दही खाते हो ना, याकुल्ट बस कंसंट्रेटेड लैक्टोबैसिलस केसी का कल्चर है, लिविंग बैक्टीरिया होता है उसके अंदर। फिर चीज बहुत लोगों को पसंद है, बहुत लोगों को नहीं भी पसंद है। तो एक है स्विस चीज। स्विस चीज वही है जो टॉम एंड जेरी कभी देखा हो तो देखा है बड़े बड़े होल्स होते हैं उसमें, ऐसी सी चीज होती है, बड़े बड़े होल्स होते हैं। तो इसको मैच्योर कराने के लिए प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मनाई काम करता है। और दो वैरायटीज और हैं, रॉकफोर्ट चीज, कैमेम्बर्ट चीज, ये दोनों पेनिसिलियम की स्पीशीज से होती हैं। तो क्वेश्चन ट्विस्ट अगर करना हो तो बस इतना ट्विस्ट कर देते हैं कि बैक्टीरियल मैच्योरेशन से कौन सी चीज आती है, फंगल मैच्योरेशन से कौन सी चीज आती है। इसके अलावा ब्रेड मेकिंग, जो डे टू डे लाइफ में भी आप ब्रेड खाते हो, लीवनिंग ऑफ ब्रेड, ये एक टेक्निकल टर्म है। लीवनिंग ऑफ ब्रेड मतलब स्वेलिंग ऑफ डो, जो उसका आटा आप लगाते हो वो स्वेल करता है। हिंदी में कभी सुना होगा खमीर उठाना, सुना है? कमेंट बॉक्स में डाल दो अगर जिसने भी सुना है। कई लोगों ने खमीरी रोटी खाई होगी। बाजार के भटूरे खाते हो फ्लफी होते हैं, घर के चपटे होते हैं। तो जो बाजार वाले हैं वो उस, उसके आटे को रात भर छोड़ देते हैं ईस्ट डाल के। सैक्रोमाइसिस सेरेविसी जो है बेकिंग में काम आता है, तो इसे हम बेकर्स ईस्ट कहते हैं, बेकिंग करने में हेल्प करता है। और सैक्रोमाइसिस के लिए रेस्पिरेशन में क्या पढ़ा था हमने? एनएरोबिक रेस्पिरेशन करता है, CO2 रिलीज करता है। तो इट रिलीजेस CO2, खमीर उठता है, डो की स्वेलिंग हो जाती है। इसके अलावा fermented fish, bamboo and soybean, China, Japan, Korea, Singapore वाली साइड में फिशेस को, बैम्बू शूट्स को, सोयाबीन को फर्मेंट करके रखते हैं। सोयाबीन के फर्मेंटेशन से ही चाइनीज जब तुम खाते हो तो सोया सॉस आती है, वो मिलता है। Fermented sap of fish tail palm is known as toddy. NCERT ने टॉडी लिखा है। बिहार, बंगाल, उड़ीसा साइड जाओगे, झारखंड साइड जाओगे, जो होगे वहां से ताड़ी का रस सुना होगा। तो ताड़ी का पेड़ होता है, उसके छोटे छोटे खजूर जैसे स्ट्रक्चर बनते हैं, उसको निकाल के ईस्ट से ही फर्मेंट कराते हैं। तो यहां पे भी फर्मेंटेशन ईस्ट से हो रही है, ठीक है। तो अल्कोहल प्रोडक्शन हो रहा है।
इसके अलावा एनसीईआरटी ने लिख के दिया है डोसा और इडली बनाने के लिए चावल और उड़द, इनकी दाल को पीस के रखते हैं। और हमारे एनवायरनमेंट में ना ल्यूकोनॉस्टॉक और स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया है, इससे इनके जो बैटर बनाते हैं, जो पेस्ट बनाते हैं, वो मैच्योर होता है और फिर आपको बढ़िया बढ़िया डोसा और एकदम करारे करारे डोसे और इडली खाने को मिलते हैं। तो ये सारा क्या है, हाउस होल्ड प्रोडक्ट। घर में दही जमाने के लिए, आपका चीज बनाने के लिए, आपने सुना होगा ना कॉटेज चीज, अपना जो पनीर हम खाते हैं उसे कॉटेज चीज कहते हैं। तो वो जो कॉटेज चीज है उसको भी देखना, जब दूध को छानते हैं छेना निकलता है, छेने को बांध के छोड़ दिया जाता है, तब बढ़िया पनीर बनता है। तो वो पनीर कैसे बन रहा है, बैक्टीरिया से, ठीक है। ब्रेड बनाने के लिए, फिश, बैम्बू, सोयाबीन को फर्मेंट करने के लिए, ताड़ी का रस बनाने के लिए, डोसा इडली बनाने के लिए, सब के लिए आप बैक्टीरिया या फंगस का यूज कर रहे हो। फिर Industrial Products, सेकेंड हेडिंग आ चुकी है। Industrial Products को तीन पार्ट में बांटा है। पहला है फर्मेंटेड बेवरेज, जो बड़े-बड़े वेसल्स होते हैं ना इंडस्ट्री में, vessels are used for fermentation. इन बड़े-बड़े डाइजेस्टर्स को फर्मेंटर कहते हैं। बियर और वाइन, ये दोनों बिना डिस्टिलेशन के यूज होते हैं, और ये सारे डिस्टिलेशन के बाद। रेस्पिरेशन वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था that at thirteen, one three thirteen, तेरह परसेंट अल्कोहल जब हो जाती है तो ईस्ट खुद मर जाता है। तो अगर आपको अल्कोहल और कंसंट्रेट करनी है और प्योरीफाई करना है तो डिस्टिलेशन करना पड़ता है। तो बियर और वाइन विदाउट डिस्टिलेशन यूज होते हैं, बाकी सब डिस्टिलेशन के बाद। बार्ले, ग्रेप जूस से बियर और वाइन आती है। सीरियल्स को फर्मेंट करके विस्की बनती है। फ्रूट जूस अगर डिस्टिल कर दिया है तो ब्रांडी बनती है। मोलासेस, गन्ने का रस निकाल दिया तो जो मटेरियल बचता है उसके मोलासेस कहते हैं, उससे रम आती है। राई के जिन बनती है, आलू से वोडका बनती है। तो जो तुम्हारे घर में सीधा साधा आलू है उसका भी छुपा हुआ चेहरा है ये जिन। परसेंटेजेस खाली रेफरेंस के लिए हैं, ये एनटीए या neet वाले नहीं पूछेंगे, this is only for reference, ठीक है।
इसके अलावा इंडस्ट्रीज के अंदर सेकेंड इज एंटीबायोटिक्स। एंटी मतलब अगेंस्ट, बायोटिक मतलब लाइफ, प्रोबायोटिक प्रो लाइफ था, antibiotic is against life of bacteria. और जो हम बोलते हैं प्रोबायोटिक तो वो प्रो लाइफ हमारे लिए था, हमारे लिए बेनिफिशियल था। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में ऑलरेडी हमने पढ़ा हुआ है, penicillin was the first antibiotic to be discovered, Alexander Fleming ने करा था। इलेवेंथ की सेल चैप्टर में लिखा हुआ है न्यूक्लियस के अंदर दैट फ्लेमिंग डिस्कवर्ड क्रोमैटिन, वो वॉल्टर फ्लेमिंग थे, ये अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है। और ये एक बैक्टीरिया पे काम कर रहे थे जिसका नाम था स्टेफाइलोकोकस। तो ये बैक्टीरिया पे काम कर रहे थे। अब इन्होंने देखा कुछ पेट्री डिश, कुछ बर्तन ऐसे थे जिसमें एक फंगस उग रही है और फंगस की प्रेजेंस में बैक्टीरिया नहीं उग पा रहा। तो उन्होंने दिमाग लगाया, पता लगाया कि वो तो एक फंगस है पेनिसिलियम नाम का, तो सोर्स था पेनिसिलियम नोटेटम, तो इसलिए नाम पड़ गया पेनिसिलिन। फिर इन्होंने तो खाली स्टेफाइलोकोकस पे देखा, इसका full potential as antibiotic was discovered by Chain and Florey. इन्होंने देखा था ये तो और बहुत सारे बैक्टीरिया को मार सकता है। तो this antibiotic was used in World War two, American soldiers. World War one कर देंगे स्टेटमेंट फॉल्स, अमेरिकन की जगह यूरोपियन कर देंगे statement false. Fleming Chain Florey को 1945 में नोबेल प्राइज मिला था। इसके अलावा एनसीईआरटी ने बस पूछ लिया कि क्या आपको कोई और सोर्स पता है, तो इसलिए हमने एक और सोर्स लिखा है स्ट्रेप्टोमाइसिस बैक्टीरिया का। इस स्ट्रेप्टोमाइसिस बैक्टीरिया से क्लोरमफेनिकॉल, एरिथ्रोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, नियोमाइसिन ये सब आते हैं। बहुत अबंडेंटली सॉइल में मिलता है स्ट्रेप्टोमाइसिस, ठीक है। तो पेनिसिलिन हो गया, स्ट्रेप्टोमाइसिस हो गया। इसके अलावा इंडस्ट्री के ही अंदर एनसीईआरटी ने थर्ड हेडिंग दी है केमिकल्स। बहुत सारे केमिकल्स जैसे कि एसिटिक एसिड एसिटोबैक्टर एसिटाई से आता है, बैक्टीरिया है। सिट्रिक एसिड एस्पर्जिलस नाइजर से आता है, फंजाई है। ब्यूटायरिक एसिड क्लोस्ट्रीडियम से आता है, bacteria. Lactic acid lactobacillus bacteria. Ethanol fungi से आता है।
इसके अलावा एनसीईआरटी ने देखी है एंजाइम्स की लिस्ट। तो लाइपेज नाम से ही पता चल रहा है लिपिड डाइजेस्टिंग है, तो they are widely used in detergents. हमारे ज्यादातर दाग क्या होते हैं? तेल वाले दाग होते हैं, ऑयली स्टेन्स होते हैं। तो उन ऑयली स्टेन्स को हटाने के लिए तुम्हें चाहिए लिपिड डाइजेस्टिंग लाइपेजेस। तो इसका एक सोर्स है बहुत फेमस, कैंडाइडा लाइपोलाइटिका, बहुत फेमस सोर्स है। Pectinase and protease, fruit juice clarifying agent. घर में संतरे का जूस निकालना, कांच के ग्लास में रखना, बाजार का एक ऑरेंज जूस लेके आना, पल्पी नहीं, नॉर्मल ऑरेंज जूस लेके आना, उसको ग्लास में रखना, और दोनों के थ्रू लाइट पास कराओगे ना तो जो घर वाले जूस है उससे ज्यादा लाइट पास नहीं होती, बाजार वाले से हो जाएगी। तो घर वाला जूस ना काफी ज्यादा उसमें चीजें होती है जो उसको हेजी कर देती हैं, बाजार वाला तो एकदम क्लियर होता है। तो बाजार के जूस को पेक्टिनेज और प्रोटीएज से ट्रीट किया जाता है जिससे कि फ्रूट जूस और ज्यादा क्लियर हो जाए। ठीक है, ये तीनों ही मेंबर्स फंगल हैं। स्ट्रेप्टोकाइनेज टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर है, क्लॉट बस्टर है। It is used in myocardial infarction, या सीधे सीधे बोले तो हार्ट अटैक। हार्ट अटैक जब आता है तो ब्लड वेसल्स में क्लॉट जम जाते हैं, इमीडिएटली स्ट्रेप्टोकाइनेज एंजाइम दिया जाता है। यही एंजाइम है जो प्लाज्मिनोजेन को एक्टिवेट करते हैं, और प्लाज्मिनोजेन क्या करता है? क्लॉट्स को डिसॉल्व कर देता है, इसीलिए क्लॉट बस्टर है। स्ट्रेप्टोकोकस से आता है, तो स्ट्रेप्टोकोकस से स्ट्रेप्टोकाइनेज, क की साउंड पे ध्यान देना, कोकस काइनेज, ठीक है। फिर bioactive molecule, bioactive molecules are chemicals beneficial for humans. तो एक बायोएक्टिव मॉलिक्यूल दे रखा है हमारे पास स्टैटिन, और दूसरा है साइक्लोस्पोरिन ए। स्टैटिन का सोर्स हमारा एक ईस्ट है। ईस्ट हमने कहा था यूनिसेलुलर फंजाई को बोल देते हैं।
कोई भी यूनिसेलुलर फंगस हो वो ईस्ट कहलाता है। तो मोनास्कस परप्यूरियस है, ब्लड कोलेस्टेरॉल लोअरिंग एजेंट है, ब्लड में कोलेस्टेरॉल लेवल कम कर देता है। कैसे? कॉम्पिटिटिवली इनहिबिट कर देता है इस एंजाइम को जो कोलेस्टेरॉल सिंथेसिस कराता है। कोलेस्ट्रॉल को सिंथेसाइज करने वाले एंजाइम को बंद करा दो, कोलेस्ट्रॉल बनना बंद हो जाएगा। तो एच एम जी कोए रिडक्टेज वो एंजाइम है जिसको स्टैटिन्स इनहिबिट कर देते हैं। साइक्लोस्पोरिन है, इम्यूनोसप्रेसेंट है, इम्यून रिस्पॉन्स को सप्रेस कर देते हैं। क्यों भाई? आपका तो इम्यूनिटी अच्छी होनी चाहिए, दही खा रहे हो इम्यूनिटी बढ़िया करने के लिए, और अब हम एक जगह उसी चैप्टर में पढ़ रहे हैं इम्यून को कम करना है। कब कम करना है? ऑर्गन ट्रांसप्लांट पेशेंट्स में। खुद की किडनी खराब हो गई है, किडनी डोनेशन से मिली है, बॉडी पहचान जाती है बाहर का सेल कौन है, अपना सेल कौन है। अपने सेल को पहचान गई, बाहर का जो किडनी आया उसके सेल को अटैक कर रहा है। बॉडी को ये नहीं पता है कि भाई किडनी की जरूरत है, बॉडी ने देखा ये तो मेरा सेल नहीं है, अटैक किए जा रहा है उसको, किडनी फेल हो जाएगी, लाखों करोड़ों का नुकसान, जान जाएगी वो अलग। तो आपको इम्यून रिस्पॉन्स कम कर देने होते हैं। इसका सोर्स भी हमारा एक फंजाई है, ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। हमने कहा था ट्राइकोडर्मा जीनस जो है वो ड्यूटेरोमाइसिटीज फंगस को बिलोंग करता है। तो ये है बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स। फिर नेक्स्ट दिया है Sewage Treatment. सीवेज जहां साफ किया जाता है उसको बोलते हैं Sewage Treatment प्लांट। और जब हम ये वर्ड देखते हैं सीवेज, तो सीवेज सारा का सारा म्यूनिसिपल वेस्ट है। घर का, स्कूल का, ऑफिस का, इंडस्ट्री का, हॉस्पिटल का सारा वेस्ट सीवेज कहलाता है। जब हम Sewage Treatment की बात करते हैं तो इस Sewage Treatment के अंदर प्राइमरी ट्रीटमेंट चलता है, सेकेंडरी ट्रीटमेंट चलता है। प्राइमरी ट्रीटमेंट में हम देखेंगे पहले सारा फिल्ट्रेशन है, फिर प्राइमरी सेडिमेंटेशन है, सेकेंडरी ट्रीटमेंट में हम देखेंगे एरेशन टैंक का रोल। सेकेंडरी ट्रीटमेंट में ही हम देखेंगे secondary sedimentation, secondary settling tank का रोल। प्राइमरी ट्रीटमेंट जितना भी है ये सारा का सारा प्योरली फिजिकल प्रोसेस है, लेकिन सेकेंडरी ट्रीटमेंट जो होगा उसमें से जो एरेशन टैंक वगैरह है, सेटलिंग टैंक वगैरह है, इसमें आप microbes को यूज करोगे तो इनमें आपको सारा बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट मिलेगा। इसी को हम पहले देखते हैं एनसीईआरटी ने क्या क्या लिखा है। प्राइमरी ट्रीटमेंट में क्या है? पहला स्टेप सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन। बड़े बड़े चैनल होते हैं, उनमें छन्नियां जैसे स्ट्रक्चर लगे होते हैं, तो सारा का सारा जो सीवेज है ना पहले वो यहां से पास करेगा। तो जब इतने एरिया में जा रहा है तो यही आपका क्या हो रहा है, सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन। चीजें यहां से फिल्टर होके जा रही हैं, तो धीरे धीरे क्या होगा, जितना भी फ्लोटिंग डेब्री है वो सारा हट जाएगा। कितना सारा कूड़ा दिखता है ना, तैर रहा है बस ऊपर ही, तो जो ऊपर तैरने वाला कूड़ा है वो सारा का सारा छन के अलग, और सारा का सारा सीवेज इस टैंक में आ चुका है। इस टैंक को कहा जाता है प्राइमरी सेटलिंग टैंक। ग्रेविटी को अपना काम, एक पानी लेना, मिट्टी घोल के छोड़ देना, उसको 24 घंटे दो दिन के लिए अनडिस्टर्ब्ड छोड़ दो, वो पानी बहुत ज्यादा क्लियर हो जाएगा, ट्रांसपेरेंट नहीं होगा, बहुत ज्यादा साफ हो जाएगा और सारी मिट्टी नीचे बैठ चुकी होगी। तो वही चीज यहां पर है कि प्राइमरी सेडिमेंटेशन में जितना भी ग्रिट है, सॉइल है, पेबल है, सेडिमेंटेशन से बैठ जाता है। सारा कंकड़ पत्थर मिट्टी वगैरह सब नीचे बैठ चुकी है, तो इसको बोला जाता है प्राइमरी स्लज। और जो ऊपर का फ्लोटिंग पार्ट है इसको कहा जाता है प्राइमरी एफ्लुएंट। इसको भेज देंगे सेकेंडरी ट्रीटमेंट में।
ठीक है, all solids that settle form the primary sludge and floating part is primary effluent. Primary effluent को सेकेंडरी ट्रीटमेंट में भेजा जाएगा। सेकेंडरी ट्रीटमेंट में क्या है? दो पार्ट्स हैं। एक पार्ट है एरेशन टैंक का, ठीक है, and the second part will be of secondary sedimentation. सारा का सारा जो प्राइमरी इफ्लुएंट है वो कहां आ गया है? बड़े-बड़े एरेशन टैंक्स में। अच्छे से हवादार बनाया गया है उसको। क्यों? एजिटेटेड मैकेनिकली। बड़े-बड़े पैडल लगे हैं जो पानी को मिक्स करते हैं। जैसे दही का रायता बनाते हो या लस्सी बनाते हो तो दही में आप मथते हो उसको, ऐसे ही वो पानी में पैडल लगे हैं जो उसको कॉन्स्टेंटली चर्न मिक्स करते रहते हैं, जिससे कि अच्छे से हवा मिक्स होती रहे। और बेस के लिए एयर पंप्स लगे हैं, जैसे फिश एक्वेरियम में देखा होगा, फिश एक्वेरियम्स में पंप लगाए जाते हैं जो एटमॉस्फेरिक एयर को मिक्स करती जाए। क्या फायदा है इसका? तो लिखा है it allows vigorous growth of aerobic microbes into flocs. क्योंकि microbes यूज हो रहे हैं इसीलिए हमारा बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट है, ठीक है। It allows vigorous growth of aerobic microbes into flocs. Floc क्या है? मास है बैक्टीरिया का फंगल फिलामेंट के साथ। तो ये जो microbes है ना, they are aerobic as well as they are heterotrophic. क्या करते हैं? They will start consuming organic matter in the effluent. वो जो लार्ज एरेशन टैंक में जितना ऑर्गेनिक मैटर है, जितना फीकल मैटर है, कोई भी बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है, ये उसको खाते जा रहे हैं। अब ऑर्गेनिज्म उसको खा रहा है, जैसे जैसे खाते जाएगा उसको और एनर्जी चाहिए, ज्यादा एनर्जी के लिए ज्यादा रेस्पिरेशन, और रेस्पिरेशन कब होगी? ऑक्सीजन कंज्यूम करने से। तो ये क्या करते हैं? ऑक्सीजन कंज्यूम करने लगते हैं। So the sewage water is treated till the BOD is reduced. BOD क्या लिखा है एनसीईआरटी ने?
BOD stands for biochemical या बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। क्या है ये? Amount of oxygen that will be consumed when organic matter of 1 liter of water is oxidized by bacteria. एक लीटर गंदा पानी है, उसमें बहुत सारा बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर है, उस पूरे को डाइजेस्ट करने के लिए बैक्टीरिया ने कितनी ऑक्सीजन ली, उस ऑक्सीजन डिमांड को हम बोलते हैं बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। बीओडी जो होता है it is directly proportional to pollution level. जितना ज्यादा गंदा पानी उतना ज्यादा बीओडी का लेवल, ठीक है। तो जब तक बीओडी कम नहीं हो जाती तब तक ट्रीटमेंट चलता रहेगा। Greater the BOD of waste water, more is the polluting potential. तो लार्ज एरेशन टैंक में तब तक रखोगे जब तक बीओडी कम नहीं हो जाती। एक ऑर्गेनाइजेशन है CPCB, central pollution control board. जब बीओडी 30 पीपीएम से कम पे चली जाए, 30 पार्ट्स पर मिलियन से कम ऑक्सीजन की डिमांड हो जाए, तब आप इस सीवेज वाटर को ट्रीटमेंट देना बंद कर सकते हो। और बाद में कहां चला जाएगा ये? सेकेंडरी ट्रीटमेंट में। सेकेंडरी ट्रीटमेंट में फिर से वही चीज है, सेकेंडरी सेटलिंग टैंक में रखा जाएगा। और लास्ट में जरूरत पड़े तो टर्शरी ट्रीटमेंट। प्राइमरी ट्रीटमेंट हो चुका था हमारा, हमने कहा था प्राइमरी ट्रीटमेंट से क्या रिलीज हुआ? प्राइमरी इफ्लुएंट। ये है मेरा लार्ज एरेशन टैंक। इन टैंक में लगे होते हैं बड़े-बड़े मोटर ऑपरेटेड पैडल्स। सारा का सारा इफ्लुएंट, प्राइमरी इफ्लुएंट इसमें आ चुका है।
ये है वो एयर पंप जो बाहर की फ्रेश एयर को टैंक में नीचे लेके आएगा। ये है वो मैकेनिकल पैडल। तो क्या होगा, सारा लिक्विड ऊपर से मिक्स होता जा रहा है और फ्रेश एयर भी नीचे पंप होती जा रही है, तो पूरे टैंक में ऑक्सीजन रिच कंडीशन है। वो बैक्टीरिया और फंगस को ग्रो कराएगा जो एरोबिक और हेट्रोट्रॉफिक हैं। ऑर्गेनिक मैटर खाते जाएंगे, बीओडी कम होती जाएगी। बीओडी कम होने के बाद सबको कहां भेज दिया? इस टैंक में, जिसको हम बोल रहे हैं सेकेंडरी सेटलिंग टैंक। सारा इफ्लुएंट इसमें आया। अब जितना बैक्टीरियल फंगल फ्लॉक है वो नीचे सेटल हो जाएगा। अब इसका नाम एनसीईआरटी ने दिया है एक्टिवेटेड स्लज। इस स्लज का जो मेजर हिस्सा है वो भेज दिया जाएगा बायोगैस बनाने के लिए एनएरोबिक स्लज डाइजेस्टर में, जिससे आपको मिलेगी बायोगैस। वेस्ट नहीं हो रहा है। जितना भी एक्टिवेटेड स्लज है उसका मेजर पार्ट बायोगैस बनाने के लिए जा रहा है, लेकिन इसका थोड़ा सा पार्ट एज इनोक्यूलम, इनोक्यूलम मतलब होता है स्टार्टर। दही जमाने के लिए मम्मी बोलती है जाओ आंटी से थोड़ा सा दही ले आओ, तो वो स्टार्टर है, इनोक्यूलम है। तो एक्टिवेटेड स्लज का थोड़ा सा पार्ट ना, एक्टिवेटेड स्लज का थोड़ा सा पार्ट एज इनोक्यूलम यहां डाल दिया जाता है। अब इनके चारों तरफ और बैक्टीरिया फंगस इकट्ठे होते जाएंगे, तो ये जल्दी जल्दी फ्लॉक्स बना लेगा। ठीक है, सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन हुआ, प्राइमरी टैंक में छोड़ दिया, मिट्टी और पत्थर, गिट्टी, कंकड़ सब अलग हो चुके हैं, वो है प्राइमरी स्लज। फ्लोटिंग वाला पार्ट है प्राइमरी इफ्लुएंट, उसको भेजा सेकेंडरी ट्रीटमेंट में। सेकेंडरी ट्रीटमेंट में आया लार्ज एरेशन टैंक में, अच्छे से ऑक्सीजन रिच कंडीशन बना रखी है, जितना भी इफ्लुएंट है वो पास कर दिया जाएगा। सेटल वाले पोर्शन को एक्टिवेटेड स्लज बोलेंगे, जो है फ्लॉक। थोड़ा सा पार्ट स्टार्टर के तौर पर यहां डालते जाते हैं, जिससे जल्दी जल्दी बैक्टीरिया फंगस इकट्ठा होता जाए, और major part anaerobic sludge digester में डाल देंगे, जिससे कि तुम्हें बायोगैस मिल पाए।
अब जो फ्लोटिंग पार्ट है इसको अब कहते हैं सेकेंडरी इफ्लुएंट। अब अगर आप चाहो तो इसे जो भी नियर बाय वाटर बॉडी उसमें डाल सकते हो, या अगर मन करे तो टर्शरी ट्रीटमेंट दे सकते हो। अगर टर्शरी ट्रीटमेंट दोगे तो इससे जो तुम्हारा सेकेंडरी इफ्लुएंट है it can be converted into potable water, बिल्कुल रिसाइकल होके पीने लायक पानी बन जाएगा। तो ये जो टर्शरी ट्रीटमेंट है फिजिको केमिकल प्रोसेस है। यूवी का ट्रीटमेंट, आयोडीन का ट्रीटमेंट, एलम का ट्रीटमेंट, रिवर्स ऑस्मोसिस का ट्रीटमेंट, नॉर्मल फिल्ट्रेशन, जितना भी डिसइंफेक्शन कर सकते हैं, UV, iodine, alum, reverse osmosis, normal filtration, सब कुछ कराते हैं और पानी पीने लायक बन जाता है। तो यही है सारा Sewage Treatment. जो मिनिस्ट्रीज हैं हमारी, उन्होंने Ganga action plan, Yamuna action plan वगैरह स्टार्ट किया था, ठीक है, तो वो चीज भी देख लेना एक बार। फिर एनसीईआरटी ने नेक्स्ट हमें जिक्र दिया है बायोगैस के लिए। बायोगैस पहली बात याद रखना है मिक्सचर ऑफ गैसेस है जिसका मेजर कंपोनेंट मीथेन है, उसके अलावा CO2, H2, H2S सब मिलता है। फिर खाली रेफरेंस के लिए, अगर बायोगैस में एग्जैक्ट 50% मीथेन है और अगर तुम उसे जलाओगे तो उसमें इतनी एनर्जी है 4429 किलो कैलोरी पर मीटर क्यूब। कहां से आई इंडिया में ये टेक्नोलॉजी, किसने ध्यान दिया इस पे? तो इंडिया में इस पे ध्यान दिया आईएआरआई ने, Indian agricultural research institute, and KVIC ने, Khadi and village industries commission ने।
क्या चीज बहुत इंपॉर्टेंट है? गाय का गोबर। क्यों? Cow dung is rich in methanogens. Biological classification के आर्की बैक्टीरिया में पढ़ा था कि ये जो गोबर होता है, जो रूमेन है, कैटल्स का जो इंटेस्टाइन है, रूमेन है, उसमें मिथेनोजेंस मिलते हैं। तो गोबर में बहुत सारा है, तभी गोबर के उपले बना के, काउडंग केक्स बना के भी उसको बर्न करके एज अ फ्यूल यूज किया जाता है। ध्यान रखो यहाँ पे एनसीईआरटी ने क्या समझाया है। ये नीचे एक डाइजेस्टर है, ये जो डाइजेस्टर दिख रहा है सारा का सारा, इसके लिए एनसीईआरटी ने लिखा है 10 से 15 फीट गहरा कंक्रीट का टैंक है। इस कंक्रीट टैंक पर एक गैस होल्डर है। ये जो सारा का सारा दिख रहा है तुम्हें, ये एक फ्लोटिंग कवर है। जैसे कुकर के ऊपर सीटी देखी है, जब गैस आती है तो सीटी ऊपर उठ जाती है और प्रेशर से गैस बाहर निकलती है। ऐसे ही ये फ्लोटिंग कवर होता है। आपने अपना सारा का सारा बायोडिग्रेडेबल वेस्ट डालना है, नॉन बायोडिग्रेडेबल नहीं होना चाहिए। तो जितना भी फार्म का बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है, जितना भी घर का बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है, वो गोबर और पानी के साथ मिला के डाल दिया जाता है। और ये सारा का सारा कहाँ जा रहा है? लोअर लेवल पे। अंदर सारा डाइजेशन चल रहा है इनका, डीकम्पोजिशन होगा, डीकम्पोजिशन से ऑर्गेनिक एसिड्स बनेंगे, ऑर्गेनिक एसिड से मीथेन बनेगा, और ये सारी की सारी गैसेस, सारी की सारी गैसेस इस फ्लोटिंग कवर में राइज करती जा रही हैं। कुकर के सीटी की तरफ ये उठता चला जाएगा और उठने के बाद एक टाइम इतना प्रेशर बनेगा कि सारी की सारी गैस खुद पाइपलाइन में चैनलाइज हो जाएगी। फ्रेश कूड़ा नीचे से आ रहा है, पुराना कूड़ा ऊपर उठता जा रहा है। तो वो जो पुराना कूड़ा ऊपर उठ रहा है वो स्लज के फॉर्म में बाहर आ जाता है, और इसे भी आप फेंकते नहीं हो, आप अपने खेतों में इस स्लज को as a manure, as a खाद यूज कर सकते हो। तो एनसीईआरटी ने इतनी ही बातें लिखी हैं बायोगैस में। फिर आया हमारा बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक, बायो कंट्रोल।
बायो मतलब लिविंग, कंट्रोल। तुम कितनी शैतानी कर रहे हो, मम्मी के हत्थे नहीं चढ़ रहे, जैसे ही गेट खोल के पापा घुसे तुम एकदम शांत बैठ गए। कैसे? पापा का तुम्हारे ऊपर कंट्रोल है। तो वही है हमारा बायो कंट्रोल। क्या है? It is the use of biological methods to control plant disease and pest. तो कोई भी माइक्रोब या कोई भी इंसेक्ट है, किसी लिविंग को ही यूज करके उसको कंट्रोल कर रहे हो, तो वो है बायो कंट्रोल। स्कूल में बचपन में आप सबने पढ़ा होगा ये चीजें, बायो पेस्टिसाइड, बायो हर्बिसाइड। बायो हर्बिसाइड को ही वीडिसाइड भी कहते हैं। तो ये बायो हर्बिसाइड्स, बायो वीडिसाइड्स, ये सब बायो कंट्रोल एजेंट्स हैं। फिर एक बहुत फेमस कॉन्सेप्ट है, पिछले कई सालों से चल रहा है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के नाम पे ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रमोट कर रहे हैं। ऑर्गेनिक फार्मिंग बस ये कहता है that you have to use all the bio control methods and the bio fertilizers. किसी भी प्रकार का केमिकल यूज नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ बायो कंट्रोल और बायो फर्टिलाइजर यूज कर रहे हो, तो वही है ऑर्गेनिक फार्मिंग। ठीक है। फिर एक कॉन्सेप्ट तुम्हें दिख रहा है, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट। पहले या आज भी फार्मर्स क्या करते हैं, इंसेक्टिसाइड लेते हैं केमिकल, पूरे खेत में भर भर के छिड़क देते हैं और फिर सोचते हैं कि यार हमारे पौधे में ग्रोथ नहीं हो रही, प्रोडक्शन अच्छा तो नहीं हुआ अभी भी। नहीं हो सकता। क्यों? जब आप इंसेक्टिसाइड को बिना सोचे समझे लार्ज क्वांटिटी में डाल देते हो तो हार्मफुल इंसेक्ट तो मरेगा ही, बेनिफिशियल इंसेक्ट भी तो मर जाएगा, तुम्हारे पॉलिनेटर भी तो मर जाएंगे। पॉलिनेटर के बिना पॉलिनेशन कैसे होगी? ठीक है, तो इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट आया। It creates a system where insects, जो आपके हार्मफुल इंसेक्ट है जिसको पेस्ट कहते हैं, they are not eradicated but kept at manageable level. जो हार्मफुल इंसेक्ट है उसको भी आप पूरा खत्म करने की कोशिश ही नहीं करते, बट उसे एक ऐसे मैनेजेबल लेवल तक लाने की कोशिश करते हो कि आपका नुकसान कम से कम हो। कैसे? By natural system of check and balance. जो हार्मफुल इंसेक्ट है उसका प्रेडेटर लाके छोड़ते हो, जो बेनिफिशियल इंसेक्ट है उसका प्रेडेटर नहीं ला रहे, तो बेनिफिशियल इंसेक्ट सर्वाइव कर रहा है, उससे फायदा मिल रहा है। हार्मफुल इंसेक्ट का नेचुरल प्रेडेटर लाके छोड़ दो तो हार्मफुल इंसेक्ट मर जाएगा। तो यही है इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, मिलजुल के काम करना कि एक हेल्दी इकोसिस्टम बना रहे।
क्या क्या एग्जाम्पल्स हैं? तो लेडी बर्ड होती है। लेडी बर्ड क्या होती है बताते हैं। लेडी बर्ड क्या होती है? हमारी जो लेडी बर्ड है एक ऐसी सी होती है कोई चीज, ब्लैक कलर की होती है विद रेड डॉट्स, तो वो है लेडी बर्ड, और वो नेचुरली एफिड्स को किल कर देती है। ऐसी ही ड्रैगन फ्लाइज, ड्रैगन फ्लाई तुमने देखा होगा हेलीकॉप्टर जैसे लगते हैं, लंबी सी पूंछ होती है, आगे थोड़ी सी बॉडी होती है और बिल्कुल ऐसे हेलीकॉप्टर जैसे पंख निकले होते हैं इनके, ड्र उड़ते रहते हैं। तो ये क्या करते हैं, ये मॉस्किटो के लार्वा को खा जाते हैं। मॉस्किटो लार्वा भी फीड करते रहेंगे, मॉस्किटो पॉपुलेशन खत्म, मलेरिया के चांसेस कम से कम। Bacillus thuringiensis controls butterfly caterpillars, ठीक है, ब्रासिका के और फ्रूट ट्रीज को बटरफ्लाई कैटरपिलर्स हार्म करते हैं। कॉटन में कॉटन बॉलवर्म्स हार्म करते हैं। तो साइंटिस्ट ने देखा कि एक बैक्टीरिया है बेसिलस थ्यूरिनजेंसिस, ये जो बैक्टीरिया है बायोटेक में पढ़ोगे, it has a cry gene which releases a cry protein which is a toxin, और ये वो टॉक्सिन है which destroys brush border epithelium of gut of larva. Larva जब पत्ते वगैरह को खाता है और अगर वहां पे वो ये बैक्टीरिया है तो ये बैक्टीरिया लार्वा के गट के अंदर जाएगा, वहां पर ये अपना टॉक्सिन रिलीज करेगा और टॉक्सिन बैक्टीरिया का जो गट है, गट के ऊपर जो एपिथेलियम है, जो लेयर है, उसको डिस्ट्रॉय करता जाता है, अंदर घाव करता जाएगा बहुत बुरे बुरे, और घाव से बेचारा लार्वा मर जाता है।
साइंटिस्ट ने देखा कि ये जीन जो है, आप इस जीन को बैक्टीरिया से निकाल सकते हो, सीधा प्लांट के जीनोम में लगा दो। तो बायोटेक में ही तुम पढ़ोगे, जेनेटिक इंजीनियरिंग में बीटी कॉटन, बीटी ब्रिंजल, तो ये सारे वो मेंबर्स हैं जिसमें ये क्राइजीन निकाल के परमानेंटली डाल दिए पौधे में। उससे पहले बैक्टीरिया के स्पोर आते थे, बैक्टीरिया के स्पोर आते थे सैशे में, पानी में घोलो, बैक्टीरिया एक्टिवेट हो जाएगा और उस पानी को पौधों के ऊपर छिड़क दो। जब भी लार्वा पत्तों को खाएगा उसके अंदर बैक्टीरिया चला जाएगा और उसको डिस्ट्रॉय कर देगा। फिर ट्राइकोडर्मा का ही दूसरा मेंबर ट्राइकोडर्मा हर्जियानम एक फ्री लिविंग फंजाई है, रूट इकोसिस्टम्स के पास मिलता है और प्लांट पैथोजेंस को कंट्रोल करने के लिए बायो कंट्रोल मेथड है। रूट के आसपास जितने प्लांट पैथोजेंस हैं उसको मार डालता है, माइकोराइजा नहीं है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन नहीं बना रहा, ठीक है, बस उसके साथ रह लेता है और पौधे के लिए बाकी सबको किल कर देता है। तो पॉलीस्पोरम बायोएक्टिव मॉलिक्यूल देता है, हर्जियानम फ्री लिविंग इकोसिस्टम में काम कर रहा है। न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस एक जीनस है बैक्यूलोवायरस कैटेगरी का। जैसे आप पढ़ते हो बैक्टीरियोफाज होता है, बैक्टीरियोफाज क्या करता है? बैक्टीरिया को मारता है। ऐसे ही बैक्यूलोवायरस सिर्फ आर्थ्रोपॉड्स को मारते हैं। उनके अंदर एक जीनस है nucleopolyhedrovirus, species specific narrow spectrum insecticidal. अलग अलग स्पीशीज अलग अलग इंसेक्ट की स्पीशीज को मारेंगी, एनिमल को, बर्ड को, बाकी किसी को हार्म नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट्स और कुछ अलग अलग आर्थ्रोपॉड्स हैं उन्हीं को हार्म किया जाता है। हम लोग को कोई दिक्कत नहीं देता ये वायरस। तो नैरो स्पेक्ट्रम मतलब एक छोटी सी रेंज को ही हार्म करेगा। और एक एग्जाम्पल जो दिख रहा है यहाँ पे, ये ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन में दिया हुआ है प्रेडेशन के अंदर। कॉकीनियल इंसेक्ट कैक्टोब्लास्टस नाम है, ऑस्ट्रेलिया की स्टडी है। ऑस्ट्रेलिया में ओपुंशिया प्रिकली पेयर कैक्टस के पौधे लगाए गए थे। अब वहां पे ये इतने ग्रो करने लग गए, कंट्रोल में ही नहीं आए। तो जिस ओरिजिनल हैबिटेट से इसको लाए थे ना, वहां पे उसका ओरिजिनल प्रेडेटर था कॉकीनियल इंसेक्ट, उसको लाके छोड़ दिया और उसने खा खा के खा खा के पौधे को कंट्रोल कर लिया। तो ये है सारा का सारा हमारा बायो कंट्रोल। एनसीईआरटी से बाहर नहीं जाना है, एनसीईआरटी की एक एक लाइन को अच्छे से पढ़ना है।
फिर है हमारा biofertilizer, when you are living using livings as fertilizer. तो बैक्टीरिया हमें पता है नाइट्रोजन फिक्सेशन कराता है, rhizobium, Frankia, symbiotic. Mineral nutrition के चैप्टर को खोल लो, फ्रैंकिया करा रहा था नॉन लेग्यूम्स के साथ और राइजोबियम करा रहा था लेग्यूम्स के साथ। फिर साइनोबैक्टीरिया में ब्लू ग्रीन एल्गी है सारे, ऑर्गेनिक मैटर भी ऐड करते हैं, फर्टिलिटी बढ़ाते हैं, Nostoc, Anabaena, Oscillatoria. Free living और सिम्बायोटिक दोनों में काम कर सकते हैं। बैक्टीरिया के अंदर ही मिनरल न्यूट्रिशन में हमने पढ़ा था एजोस्पाइरिलम और अजोटोबैक्टर भी बैक्टीरिया हैं, लेकिन ये दोनों एनसीईआरटी ने लिख के दिए हैं फ्री लिविंग कंडीशन में काम करते हैं, they can work in free living condition. Paddy field, paddy field क्या होता है? चावल के खेत, वहां पे ओलोसेरा टोलिपोथ्रिक्स काम करते हैं। फंगस पढ़ा था बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में, माइकोराइजा। टेरिडोफाइट पढ़ा था अजोला, हमने कहा था अजोला के साथ सिम्बायोटिकली एनाबीना अजोली मिलता है। एनाबीना अजोली फ्री लिविंग कंडीशन में नहीं रहते, तो अजोला उगा लो, एनाबीना अजोली अपने आप आके रहेगा, फर्टिलिटी बढ़ा देगा। इसको भी राइस की खेती में बहुत यूज किया जाता है। माइकोराइजा सारा हमने बायोटेक में पढ़ रखा है बेटे, कि माइकोराइजा का एक एग्जाम्पल दे रखा है ग्लोमस, क्या फायदा दे रहा है? स्पेशली फॉस्फोरस एब्जॉर्प्शन करा रहा था। इसके अलावा प्लांट को क्या फायदा है? रूट बॉर्न पैथोजन से बचाता है, सैलिनिटी और ड्रॉट टॉलरेंस देता है, ओवरऑल प्लांट ग्रोथ बढ़ाता है। फंगस को एडवांटेज क्या मिल रहा है? Food and shelter. Transport in plants वाले चैप्टर में दिया हुआ है कि पाइनस बिना माइकोराइजा के ग्रो नहीं करता, तो ग्लोमस ही था जो पाइनस के साथ ग्रो हो रहा था। और क्या मिल रहा था फंगस को? रहने के लिए जगह, और प्लांट उसको बहुत सारे शुगर और नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स दे रहे हैं, sugar and N containing compound. N containing compounds are nothing but amino acids.
हाँ जी, तो क्वेश्चंस देख लेते हैं अब अपने, ठीक है। पहला क्वेश्चन है match list one with list two. यहां पे अगर हमें अब देखना हो तो एस्परजिलस नाइजर के लिए हमने क्या पढ़ा, एसिटिक, एसिटाई सबसे इजी होता है, एसिटाई में एसिटिक एसिड, तो बी का वन, बी का वन। अब पहले भी मैच द फॉलोइंग कराए थे, एनटीए सही में ऐसे क्वेश्चंस देता है, एक ही ऑप्शन से सॉल्व हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर थ्री, बाकी बस चेक कर लो ए का थ्री पढ़ा था या नहीं पढ़ा था, पढ़ा था। सी का फोर, क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम से ब्यूटारिक एसिड पढ़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन भी match the following, Clostridium butylicum क्या कर रहा था, ब्यूटारिक एसिड। ए का टू चाहिए मुझे, बताया मैंने ना, ऐसे बस चार सेकंड की बात है, ज्यादा मैच द फॉलोइंग में दिमाग लगाना ही नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following is put into anaerobic sludge digester for further sewage treatment? Anaerobic sludge digester में आप क्या ऐड करोगे? What is added? Floating debris डालोगे, इफ्लुएंट डालोगे, एक्टिवेटेड स्लज डालोगे या प्राइमरी स्लज डालोगे? तो जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट के बाद एक्टिवेटेड स्लज आता है वो एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर में जाएगा। प्राइमरी स्लज में तो हमने कहा था खाली कंकड़ पत्थर होता है। नेक्स्ट, सिट्रिक एसिड के इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में कौन काम करेगा? अभी अभी देखा था मैच द फॉलोइंग में, एस्परजिलस नाइजर। फिर मैच द फॉलोइंग का एक और क्वेश्चन, ड्रैगन फ्लाई किसके लिए काम करेगा? तो ए का टू होना ही चाहिए। अब यहां पे तीन ऑप्शंस में ए का टू है, कोई बात नहीं। बी देखते हैं, बेसिलस थ्योरेंजेंसिस। तो ये हमारा बायो कंट्रोल एजेंट था लेपिडोप्टेरा के इंसेक्ट, बी का फोर, बाकियों में बी का फोर नहीं है। सी का फाइव बस चेक कर लें, सी का फाइव, तो ग्लोमस एनसीईआरटी ने दिया है माइकोराइजा बना रहा है, तो उसका फिफ्थ सही है। और डी का three, baculovirus narrow spectrum. Next, cyclosporin का कमर्शियल प्रोडक्शन कहां से होगा? ट्राइकोडर्मा से।
पेनिसिलियम से दवाई आई पेनिसिलिन। सैक्रोमाइसिस अल्कोहल बनाने के लिए और CO2 release करता है तो बेकिंग के लिए, और मोनास्कस से आ रहे थे statin. Next, biocontrol agent for treatment of plant disease. ये एग्जैक्ट लाइन एनसीईआरटी ने किसके लिए दी हुई है? ट्राइकोडर्मा के लिए एग्जैक्ट लाइन दी गई है एनसीईआरटी में। Next, select the group of biocontrol agent. Nostoc biofertilizer है, एफिड्स बायोकंट्रोल एजेंट नहीं है, इनका कंट्रोल कराया जाता है। ट्राइकोडर्मा बेक्यूलोवायरस थ्योरेंजेंसिस तीनों है, ऑसिलेटोरिया नहीं है, राइजोबियम बायोकंट्रोल नहीं है। Next, which of the following is a commercial blood cholesterol lowering agent? Statin. Streptokinase जो था वो था हमारा क्लॉट बस्टर। साइक्लोस्पोरिन ए अभी किया था, इम्यूनोसप्रेसेंट। और लाइपेज ये हमने कहा था डिटर्जेंट में यूज होता है। अगेन मैच द फॉलोइंग, तो तुम देख रहे हो ना इस चैप्टर से बहुत सारे मैच द फॉलोइंग आते हैं। मैच द फॉलोइंग इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि मल्टीपल एस्पेक्ट्स कवर हो जाते हैं इस चैप्टर के। तो लैक्टोबैसिलस दही जमवाएगा। अब यहां पे भी देख लो ए के टू के तीन ऑप्शन है, कोई बात नहीं। सैक्रोमाइसिस सेरेविसी ब्रेड बनवाएगा, बी का फोर, और सी क्या है? एस्परजिलस नाइजर, इतनी बार सिट्रिक एसिड, एंड डी का five. Next, which of the following statement about methanogen is not correct? गलत बताना है। तो they can be used to produce biogas, सही है। They are found in rumen of cattle and their excreta, cow dung में मिलता था, यस। दे ग्रो एरोबिकली, बिल्कुल इनकरेक्ट। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में पढ़ा था मिथेनोजेंस ऑब्लिगेट एन एरोब हैं। Among the following pair of microbe which has both microbe that can be used as biofertilizer, plant के ग्रोथ को एनहांस करने वाला कैरेक्टर चाहिए अब। तो एस्परजिलस नहीं, राइजोपस नहीं, साइनोबैक्टीरिया राइजोबियम यस, दोनों ही नाइट्रोजन फिक्सेशन कराएंगे। Conversion of milk to curd क्या इंप्रूवमेंट ला रही है? कर्ड में कौन सी चीज थी जो मिल्क में नहीं है या कम थी?
Correct, vitamin B twelve. Next, correctly match, कौन सा करेक्ट मैच है? एसिटोबैक्टर एसिड से एंटीबायोटिक्स नहीं, मिथानोबैक्टीरियम से लैक्टिक एसिड नहीं, नोटेटम से एसिटिक नहीं, सैक्रोमाइसिस से इथेनॉल, यस, तभी इसे ब्रूअर्स यीस्ट कह रहे थे, अल्कोहल प्रोडक्शन के लिए काम आ रही थी। Next, wrongly matched, Monascus purpureus से statin, blood cholesterol lowering agent है, तो ये तो ट्रू है। स्ट्रेप्टोकोकस बताया था क की साउंड, कोकस काइनेज, स्ट्रेप्टोकाइनेज क्लॉट हटाता है, सही है। ब्यूटाइलिकम से लाइपेज गलत, ब्यूटाइलिकम से लाइपेज नहीं आ रहा था, इनकरेक्ट। पॉलीस्पोरम से साइक्लोस्पोरिन, ये भी हमारा करेक्ट, ठीक है। तो आई होप चैप्टर क्लियर होगा सबको। इजी चैप्टर है, बस डेटा देखो याद रखना ही पड़ेगा, और ज्यादा कॉमन क्वेश्चंस यही है, स्टैटिन और आपका साइक्लोस्पोरिन और आपका स्ट्रेप्टोकाइनेज, चीज, एस्परजिलस नाइजर क्या कर रहा है, सिट्रिक एसिड कहाँ से आ रहा है, तो बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चंस इसमें से आते हैं। ऑल द बेस्ट, और इस चैप्टर को जेन्युइनली अच्छे से करके आना, अगर पॉसिबल हो तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट क्लास में। Thank you and all the very best.